IS LM Model. अपना कॉपी पेन पकड़कर साइमल्टेनियसली अपने नोट्स जो है वो बना लीजिए प्लीज। तो IS LM Model जो है ये हिक्स एंड हैंसन के द्वारा दिया गया है। बहुत बार net के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया, किसके द्वारा दिया है, 1937 में हिक्स एंड हैंसन ने ये दिया है। So it reflects, it reflects on the simultaneous integration of the two sectors. इसमें दो सेक्टर्स के इंटीग्रेशन की बात की है, एक प्रोडक्ट मार्केट की और एक मनी मार्केट की। किस किस की? प्रोडक्ट मार्केट की एंड मनी मार्केट की। सो आईएस कर्व शो करता है प्रोडक्ट मार्केट में इक्विलिब्रियम, ठीक है। दैट मीन्स सेविंग जो है वो इन्वेस्टमेंट के इक्वल है एंड एग्रीगेट डिमांड जो है वो एग्रीगेट सप्लाई के इक्वल है। ये चीज कौन शो करता है? आईएस कर्व। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। दूसरी ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, कहीं लिख लीजिए, जो भी आज की पूरी क्लास में आपको करवाने वाली हूँ ना, डायरेक्ट बताऊंगी, इससे ugc net के एग्जाम में क्वेश्चंस आए हुए हैं आपको, ठीक है। इससे आपको क्वेश्चन आता है रिलेशनशिप, आईएस का जो मॉडल है उसमें किस में रिलेशनशिप होता है और कैसा रिलेशनशिप होता है। तो याद रखिए जो आईएस का हमारा मॉडल होता है जिसको प्रोडक्ट मार्केट हम बोलते हैं, उसमें rate of interest and income में जो रिलेशनशिप होता है, rate of interest and income में जो रिलेशनशिप होता है, इट इज नेगेटिव, ठीक है। So there is negative relationship between rate of interest and income in the IS model. कैसे ये रिलेशनशिप यहाँ पे डिफाइन भी किया है, तो ध्यान से समझ लीजिए। क्या होता है अगर इंटरेस्ट रेट गिरता है, एज you know कि interest rate and investment negatively related है। अगर इन्वेस्ट, अ, इंटरेस्ट रेट, अ, पूजा जी प्रीवियस ईयर्स की क्लास मैंने अभी तो बताई, आई थिंक आप लेट आए हैं। फ्री वाली जो Unacademy पर क्लासेस है उसमें प्रीवियस ईयर से स्टार्ट करने वाली हूँ मैं आज से, आज शाम 7 बजे से रेगुलर वो क्लासेस देखिएगा, ठीक है। सो, आप सबको पता है कि rate of interest and investment negatively related रहते हैं। जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट गिरता है तो इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ जाती है, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट के गिरने से जैसे ही इन्वेस्टमेंट बढ़ती है तो इन्वेस्टमेंट के बढ़ने से क्या बढ़ती है, एग्रीगेट डिमांड, और जैसे ही एग्रीगेट डिमांड बढ़ती है फिर बढ़ती है income. So you can see here is there is positive, uh, negative relation between rate of interest and income. Rate of interest गिरा तो इनकम बढ़ी। So this is very important, please note down that point. देखिए आईएस की आपकी इक्वेशन क्या बनती है, एग्जाम में आपको डायरेक्ट ना ये इससे क्वेश्चन आता है, आपको कंजम्पशन दे दी, इन्वेस्टमेंट दे दी, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर दे दिया, तो फाइंड करना है आपको इनकम या एग्रीगेट डिमांड, ये क्वेश्चन आता है। सो, याद रखिएगा इस इक्वेशन को। अगर मैं बात करूं सिर्फ टू सेक्टर्स की तो ये इक्वेशन सिर्फ सी प्लस आई बनेगी, कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट। अगर इसमें थ्री सेक्टर्स हो जाए, गवर्नमेंट भी ऐड हो जाए, consumption plus investment plus government expenditure. और अगर मैं ये जो है ना, ये आपका क्लोज्ड इकोनॉमी में आता है, क्लोज्ड इकोनॉमी में आता है क्योंकि इसमें फॉरेन सेक्टर नहीं है। और अगर मैं इस मॉडल को बना दूं C plus I plus G plus X minus M, तो ये जो मॉडल है आपका, इसको मैं कहूंगी ओपन मॉडल, ओपन इकोनॉमी का मॉडल। क्लियर? सो ये ओपन इकोनॉमी का मॉडल है। This is very important point. और x माइनस एम क्या है? एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स। आगे चलिए, सो आई एस कर्व आप देख रहे हैं यहाँ पे किस तरह से बना हुआ है। हमको एक्स एक्सिस पर इनकम लेनी है एंड वाई एक्सिस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट लेना है, ठीक है। So as you can say there is negative relation between rate of interest and income, है ना, negative relation between rate of interest and income. So ये चीज बेसिकली आई एस कर्व जो है बताता है, negative relation between rate of interest and income. अब देखिए आईएस का स्लोप किस पे डिपेंड करता है, इससे भी बड़े क्वेश्चंस एग्जाम में प्रीवियस ईयर्स में आते हैं कि आईएस कर्व का जो स्लोप है वो किस पर डिपेंड करता है। So very important point, IS curve का स्लोप दो चीजों पर डिपेंड करता है। The first thing is interest elasticity of investment demand, interest elasticity of investment demand. So higher the interest elasticity of demand, flatter will be the IS curve and vice versa. अब ध्यान से इस चीज को समझिए। इंटरेस्ट इलास्टिसिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट का क्या मतलब है? इंटरेस्ट के बदलने से इन्वेस्टमेंट पर पड़ने वाला प्रभाव, interest elasticity of investment demand, interest के बदलने से, बदलने से इन्वेस्टमेंट पर पड़ने वाला असर, पड़ने वाला असर, ठीक है। So interest elasticity of demand, ठीक है। तो ये अभी हमने इसका स्लोप किया था ना, तो स्लोप में हमने क्या पढ़ा था कि सबसे पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट का असर किस पे पड़ता है, इन्वेस्टमेंट पर, ठीक है, यही पढ़ा था ना। So that means this is the slope of IS का। दूसरा भी आगे पढ़ते हैं आगे, ठीक है, कि रेट ऑफ इंटरेस्ट से इन्वेस्टमेंट पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। सो, जितना ज्यादा इंटरेस्ट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होगा, ज्यादा इंटरेस्ट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का क्या मतलब है कि इंटरेस्ट के बदलने पर, अ, से इन्वेस्टमेंट पर ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है, इंटरेस्ट के बदलने से इन्वेस्टमेंट पर ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है। तो जितना ज्यादा ये इंटरेस्ट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड ज्यादा होगा, हमारा कर्व उतना ही फ्लैटर बनेगा, अ, एंड वाइस वर्सा, ठीक है, हमारा कर्व उतना ही फ्लैटर बनेगा। जितना ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट का इन्वेस्टमेंट पर प्रभाव पड़ेगा, उतना ज्यादा कर्व हमारा फ्लैटर बनेगा।
ये देखिए, ये इंटरेस्ट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड ज्यादा है तो कर्व मेरा फ्लैटर है, एंड वाइस वर्सा। अगर मैं इंटरेस्ट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कम कर दूं, कम कर दी मैंने, तो ये कर्व मेरा स्टीपर बनेगा। ठीक है, आगे देखिए दूसरा स्लोप है इसका size of multiplier. So what is the meaning of multiplier? Multiplier का क्या मतलब होता है कि इन्वेस्टमेंट में चेंज होने से इनकम पर क्या असर पड़ रहा है। ठीक है, what is the change in the income due to the change in investment. तो यहाँ पर जितना ज्यादा मल्टीप्लायर का साइज होगा उतना ज्यादा आईएस का कर्व फ्लैटर बनेगा। वही चीज, ठीक है, इन्वेस्टमेंट के चेंज होने से इनकम पर जितना ज्यादा प्रभाव पड़ेगा हमारा आईएस कर्व उतना ही फ्लैटर बनेगा, and vice versa. Is it clear? ये दो चीजें यहाँ तक मुझे बताइए, सबको क्लियर है? Then we will move to next, uh, uh, LM curve. यहाँ तक मुझे बताइए, is it clear to all? यहाँ तक ये सभी चीजें। मल्टीप्लायर क्या है? मल्टीप्लायर है, मल्टीप्लायर है इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट के बदलने से, इन्वेस्टमेंट के बदलने से इनकम पर पड़ने वाला प्रभाव, इनकम पर पड़ने वाला असर। ठीक है, ये क्लियर। चलो अगला देखो। सो, यहाँ पर अभी क्या हो रहा है, आईएस कर्व शिफ्टिंग की बात कर रहे हैं, तो याद रखिएगा आईएस कर्व जो होता है ना हमारा, it is related to fiscal policy, it is related to fiscal policy. तो आईएस कर्व जो है ये फिस्कल पॉलिसी से रिलेटेड है। पीपीटी नॉट क्लियर ऐसा कैसे हो सकता है? मुझे तो, मैं भी वीडियो देख रही हूँ अपने सामने लैपटॉप रखकर, तो मुझे तो एकदम अच्छा, किसी और को भी ये इशू है PPT not clear? I don't think कि किसी और को भी ये इशू है पीपीटी नॉट क्लियर वाला। मेरे सामने वीडियो खुली है, मुझे इतने बड़े-बड़े फोन्स पर एकदम सही तरीके से पूरी वीडियो दिख रही है। क्लियर है ना? हाँ, तो फिर मर्तुजा जी ये दिक्कत सिर्फ आपको ही है, आप या तो अपना नेट कनेक्शन चेक कीजिए, थोड़ा क्वालिटी बढ़ाइए वीडियो की, ठीक है। हाँ वही चीज़, इंक्रीज योर रिजोल्यूशन, एग्जैक्टली मुंशी जी ने यहाँ पर कहा अपनी रिजोल्यूशन बढ़ाएँ तब आपको ठीक से नजर आएगा।
तो यहाँ पर अभी मैं, अगर मैंने बात की कि गवर्नमेंट जो है उसने, ये क्वेश्चन भी आ जाता है, एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी लगा दी, ठीक है, अगर गवर्नमेंट ने एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी लगा दी तो क्या होगा, हमारा जो ये आईएस का कर्व आपको नजर आ रहा है ये इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा। किस तरफ शिफ्ट होगा? राइट वर्ड्स शिफ्ट होगा, राइट वर्ड्स, ठीक है, राइट वर्ड शिफ्ट होगा अगर फिस्कल एक्सपेंशन हुआ है तो। एंड अगर गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्शनरी फिस्कल पॉलिसी लगा दी तो वो किस तरफ शिफ्ट होगा? तो लेफ्ट वर्ड्स शिफ्ट होगा, ठीक है। Is it very, it is very important, please, ठीक है, इसको भूलना नहीं। आगे चलते हैं मनी मार्केट की तरफ। मनी मार्केट किससे बिलोंग करता है? एलएम कर्व से। What is the full form of LM curve? LM curve की फुल फॉर्म क्या है? लिक्विडिटी ऑफ मनी। आईएस की फुल फॉर्म क्या थी? इन्वेस्टमेंट सेविंग, ठीक है। आगे देखिए, अब जो हमारा एलएम कर्व है उस पर क्या हो रहा है? डिमांड फॉर मनी किसके इक्वल है? सप्लाई फॉर मनी के, ठीक है। डिमांड फॉर मनी किसके इक्वल है? सप्लाई फॉर मनी के। अब ये देखिए, ये इक्वेशन आपको नजर आ रही है, money demand is a function of income and rate of interest. मेरी एक चीज ध्यान, बात ध्यान से सुन लीजिए, IS curve and LM curve दोनों कर्व्स के हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल एक्सिस पर हम income and rate of interest ही लेते हैं। दोनों curves income and rate of interest से ही रिलेटेड है, but the major difference between IS and LM curve कि जो आईएस कर्व है वो rate of interest and income में जो रिलेशनशिप दिखाता है वो नेगेटिव होता है, एंड जो एलएम कर्व है वो जो rate of interest and income में रिलेशनशिप दिखाता है वो पॉजिटिव होता है। तो इसको आपको भूलना बिल्कुल भी नहीं है। अब ये छोड़िए, ये आपके काम की नहीं है, दिस, ये याद रख लीजिए कि जो मनी डिमांड है वो income and rate of interest का फंक्शन है। अब कैसे है ये प्रोसेस समझिए थोड़ा सा, ठीक है। क्या हुआ, पॉजिटिव रिलेशन कैसे है ये समझना, जैसे उसमें नेगेटिव हमने समझा था ना, इसमें पॉजिटिव कैसे है हमको ये समझना है। सो, सबसे पहले यहाँ पर क्या हो रहा है, इनकम में इंक्रीज हो रहा है। वहां पर क्या हो रहा था, सबसे पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट में डिक्रीज हो रहा था आईएस में, ठीक है, डिक्रीज या इंक्रीज जो भी है, दैट मींस आईएस कर्व में हमने सबसे पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट में चेंज कंसीडर किया था। फर्क भी बता रही हूं आपको साथ साथ में। एलएम कर्व में हमने सबसे पहले इनकम में चेंज कंसीडर किया है, ठीक है। तो जैसे ही इनकम में चेंज होता है, इंक्रीज होता है अगर, तो मनी की डिमांड यहाँ पे बढ़ती है, मनी की डिमांड बढ़ती है <clears throat> तो लोग मनी की डिमांड अगर बढ़ेगी तो बॉन्ड्स जो है वो बेचना शुरू कर देते हैं। याद रखिएगा एक चीज मेरी, ये क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है, जब भी मनी की डिमांड कम होती है तो लोग जो बॉन्ड्स हैं वो बाय करते हैं, क्योंकि वो अपने हाथ में पैसा नहीं रखना चाहते, वो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। एंड जब भी मनी की डिमांड बढ़ती है तो उनका मतलब कहने का कि उनको अपने हाथ में ज्यादा पैसे चाहिए, तो इस सिचुएशन में वो बॉन्ड्स को सेल करते हैं। दैट मीन्स शेयर मार्केट से पैसे बाहर निकाल निकलवाते हैं, ठीक है, बाहर निकलवाते हैं पैसे यहाँ पे। क्लियर? अब आगे क्या हुआ, because demand of bonds is now less the interest rate increases. तो जैसे ही लोग अपनी बॉन्ड्स को बेचना शुरू कर देंगे, सेल करना शुरू कर देंगे, तो बॉन्ड्स की डिमांड कम हो जाएगी। कोई भी बॉन्ड नहीं खरीदेगा तो बॉन्ड की डिमांड कम हो जाएगी। जब बॉन्ड्स की डिमांड कम होती होगी तो क्या होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा। So there is positive relation between income and rate of interest. Is it clear? बताइए, इसमें कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है तो पूछिए। अ, लल्लू कुमार, लीलू कुमार साहू जी, यहाँ पर हम मनी डिमांड को प्राइस नहीं कंसीडर कर रहे क्योंकि हम एलएम का कर्व कर रहे हैं। Money demand only function of income and rate of interest, price level की यहाँ पर बात नहीं आ रही बिकॉज एलएम कर्व हम पढ़ रहे हैं। हम जनरली बात नहीं कर रहे कि मनी डिमांड किसका फंक्शन है, हम एलएम कर्व के अकॉर्डिंगली बात कर रहे हैं कि मनी डिमांड का क्या फंक्शन है, ठीक है। प्लीज रिपीट। मैंने क्या कहा, जैसे ही इनकम बढ़ेगी लोगों की तो इनकम बढ़ने से वो मनी की डिमांड को बढ़ाएँगे। जैसे ही मनी की डिमांड बढ़ेगी, जैसे मैंने अभी आपको बताया, मनी की डिमांड बढ़ने पर लोग जो है वो शेयर मार्केट से पैसा बाहर निकलवाते हैं, दैट मीन्स बॉन्ड्स को बेचते हैं। तो जब बॉन्ड्स जो है वो बिकेंगी तो डिमांड फॉर बॉन्ड्स कम होगी और इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा। That means there is positive relation between income and interest rate. Clear? चलो आगे देखिए, LM curve, LM curve, rate of interest and here is income. तो यहाँ पर देखिए पॉजिटिव रिलेशन आ गया, there is positive relation between rate of interest and income, है ना। अब बात करते हैं एलएम कर्व के स्लोप की। This is very important.
तो पहला पॉइंट एल एम कर्व के स्लोप में क्या है? Income elasticity of demand for money, ठीक है, income elasticity of demand for money. More the income elasticity of demand for money, steeper. अब income elasticity of demand for money का क्या मतलब है? इनकम के बदलने से, इन लेमैन लैंग्वेज, आपके शब्दों में, लेमैन लैंग्वेज के शब्दों में, इनकम के बदलने से डिमांड फॉर मनी पर पड़ने वाला प्रभाव, पर पड़ने वाला प्रभाव, यू कैन से असर, ठीक है। So income elasticity of demand for money, that means income के बदलने से डिमांड फॉर मनी पर पड़ने वाला प्रभाव। More the income elasticity of demand. अब यहाँ पर क्या है, वो कहता है, उल्टा आ गया ना आईएस से। आईएस में हम क्या पढ़ते थे, अगर इलास्टिसिटी ज्यादा है तो कर्व फ्लैटर है। यहाँ पर हमने पढ़ लिया कि अगर इलास्टिसिटी ज्यादा है तो कर्व स्टीपर है। डिफरेंसेस नोट करते रहिए साथ साथ में। So here income elasticity of demand more का क्या मतलब है कि इनकम के बदलने से जो डिमांड फॉर मनी पे प्रभाव पड़ रहा है वो ज्यादा पड़ रहा है, ठीक है। तो अगर ये प्रभाव ज्यादा है तो एल एम कर्व स्टीपर होगा, अगर ये प्रभाव कम है तो एल एम कर्व क्या होगा, फ्लैटर होगा, ठीक है। So this is showing, this curve is showing the positive relation between income and interest rate. But इस कर्व ने पहले क्या किया है, इनकम को कंसीडर किया है, उसके बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट को। दैट मीन्स कि इनकम के बदलने से इंटरेस्ट रेट पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, ये कर्व उसकी बात करता है। बट जो हमारा आईएस कर्व था वो बात कर रहा था कि रेट ऑफ इंटरेस्ट के बदलने से इनकम पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। So this is the difference. So यहाँ पर अभी उसने बात की है income elasticity of demand for money. तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगर इनकम के बदलने से जो इंटरेस्ट रेट पर प्रभाव पड़ रहा है वो कम पड़ रहा है, है ना, अगर ये प्रभाव कम पड़ रहा है तो कर्व क्या है, फ्लैटर है। कर्व क्या है, फ्लैटर है। और अगर इस प्रभाव को मैं ज्यादा बना दूं, ज्यादा कैसे बनाऊंगी, देखिए, अगर ये प्रभाव ज्यादा, जैसे यहाँ पे लिखा है मोर, ये प्रभाव ज्यादा कैसे बनेगा, ये देखिए, ये प्रभाव ज्यादा बना दिया मैंने, इनकम पर पन-, इनकम इलास्टिसिटी यहाँ पे ज्यादा हो गई ना, ठीक है, तो इनकम इलास्टिसिटी ज्यादा है, दैट मीन्स कर्व इज क्या है, कर्व स्टीपर है। उल्टा हो गया आईएस कर्व से। आईएस कर्व में हम ये वाला इफेक्ट कंसीडर कर रहे थे, एलएम कर्व में हम ये वाला इफेक्ट कंसीडर कर रहे हैं। इज इट क्लियर और नॉट, बताइए। क्लियर है ना? मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रही हूँ कि ये स्टीपर क्यों है, ज्यादा इलास्टिसिटी होने से ये स्टीपर क्यों है, और अगर कम इलास्टिसिटी होगी तो ये फ्लैटर होगा। आगे देखिए अगला पॉइंट, दूसरा स्लोप का पॉइंट है interest elasticity of demand for money. अब यहाँ पे इंटरेस्ट इलास्टिसिटी की बात आ गई, दैट मींस इंटरेस्ट के बदलने से डिमांड फॉर मनी पर क्या प्रभाव पड़ा है, इसका क्या मतलब है इंटरेस्ट के बदलने। अब यहाँ पर बात आई है कि इंटरेस्ट के बदलने से क्या प्रभाव पड़ रहा है, दैट मीन्स हम इसमें पैरामीटर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के बदलने से क्या प्रभाव पड़ रहा है, तो ये ऐसे होगा, ये प्रभाव देख रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हमने इंटरेस्ट लिया ना, तो इंटरेस्ट के बदलने से नीचे वाले वेरिएबल पर क्या प्रभाव पड़ रहा है हमको ये देखना है। तो ये प्रभाव अगर ज्यादा है तो कर्व हमारा फ्लैटर बनेगा, अगर ये प्रभाव कम है तो कर्व हमारा स्टीपर बनेगा। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, बहुत क्लियरली पता होनी चाहिए ये चीजें आपको। जब मैं इनकम इलास्टिसिटी की बात कर रही हूँ, दैट मीन्स इनकम के बदलने से ऊपर वाले वेरिएबल पर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, तो मुझे ऊपर वाली ये चीज कंसीडर करनी है जो चीज वर्टिकली है। और अगर इंटरेस्ट इलास्टिसिटी की बात कर रही हूँ तो मुझे ये वाला इफेक्ट देखना है, ये इफेक्ट ज्यादा है ना, ये इफेक्ट ज्यादा है, दैट मीन्स इलास्टिसिटी ज्यादा है, इलास्टिसिटी ज्यादा है, कर्व फ्लैटर है। अगर इलास्टिसिटी कम होगी, लेसर द इलास्टिसिटी, तो कर्व स्टीपर बनेगा। सो यहां तक मुझे बताइए चीजें क्लियर है? क्लियर टू ऑल? क्लियर है? बताइए आगे चले।
चलो, सो आपको याद रखना है कि जो IS curve का स्लोप है वो किस पर डिपेंड करता है, interest elasticity of investment demand and size of multiplier पे। एंड जो LM कर्व का स्लोप है वो किस पे डिपेंड करता है, income elasticity of demand for money and interest elasticity of demand for money पे। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करते हैं इफेक्टिवनेस ऑफ पॉलिसी की, monetary policy and fiscal policy की इफेक्टिवनेस का पता करते हैं हम IS LM के कंटेक्स्ट में। तो ये चीज़ एक देख लीजिए, अगर हमारा LM कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो रहा है सो दैट मीन्स यहाँ पर इफेक्टिव मॉनिटरी पॉलिसी काम की है। अगर हमारा LM कर्व लेफ्ट या you can say backward shift हो रहा है पीछे की तरफ ही ऐसे, सो दैट मीन्स जो पॉलिसी है वो क्या है, कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनिटरी पॉलिसी। ठीक है, आगे देखिए effectiveness of policy using IS LM curve. सबसे पहले यहाँ पे बात कर रहे हैं मॉनिटरी पॉलिसी की। तो monetary policy is more effective when LM curve is steeper. कहता है कि जब LM कर्व हमारा स्टीपर होता है ना तो मॉनिटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव रहती है। इसका रीजन क्या है, money supply is more powerful in bringing a great fall in greater fall in rate of interest. तो जब LM कर्व स्टीपर है इसका क्या मतलब क्या है, इसका ये देख लीजिए पहले, व्हाट इज द मीनिंग, इसका मतलब क्या है। This is, this means LM curve is steeper, ये LM कर्व स्टीपर है, this is rate of interest and income. तो आप यहाँ पे देख रहे हैं क्या हो रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ज्यादा असर पड़ रहा है एज कंपेयर्ड टू इनकम। तो मॉनिटरी पॉलिसी क्यों इफेक्टिव रहती है जब LM कर्व स्टीपर है, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट में ज्यादा फैला रहा है, ज्यादा असर पड़ रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। ठीक है, एंड दूसरा है monetary policy is more effective when IS curve is flatter. कहता है कि जब IS कर्व फ्लैटर होता है ना तो भी मॉनिटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव होती है। तो ये याद रखना है आपको। तो इसके फ्लैटर होने का क्या मतलब है, व्हाट इज द मीनिंग, कर्व में डिफरेंस नहीं ना पता लगा आपको। What is the reason? Investment expenditure is highly interest elastic and due to this increase in money supply decreases the rate of interest and ultimately increases the investment by larger amount, so does bring in rise in income. क्यों? क्योंकि इनकम में ज्यादा इंक्रीज आ रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट में चेंज होने से इनकम में ज्यादा इंक्रीज आ रहा है, दैट्स वाई जब IS curve flatter है तो मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव है, ठीक है, एंड जब एलएम कर्व स्टीपर है तब भी मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव है। ये भूलना नहीं है आपको, याद रखना है। जो भूल गए एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं कि कौन सा कर्व की क्या स्टीपर है फ्लैटर है तो कौन सी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव। अब बस इतना याद रख लेंगे ना, बाकी चीजें उल्टी हो जाएंगी। उल्टी हो जाएंगी कि अगर मॉनेटरी पॉलिसी एलएम कर्व स्टीपर होने में इफेक्टिव है तो फिस्कल पॉलिसी इफेक्टिव नहीं होगी जब एलएम कर्व स्टीपर होगा, तो उल्टा कर लीजिए। इसी तरह से अगर मॉनेटरी पॉलिसी मोर इफेक्टिव है जब IS curve flatter है तो फिस्कल पॉलिसी नहीं इफेक्टिव होगी जब IS flatter है, फिस्कल पॉलिसी IS के स्टीपर होने से इफेक्टिव होगी। इसी तरह से फिस्कल पॉलिसी एलएम का फ्लैटर होने से इफेक्टिव होगी। बस एक याद किया, अगला अपने आप याद हो गया। क्लियर ना, बात समझे ना, अगला अपने आप याद हो गया। आगे देखिए, monetary policy is less effective, वही चीज कुछ नहीं है, वही चीज है। मैंने यहाँ पे कहा था जब एलएम कर्व स्टीपर है तो मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव है। इसका क्या मतलब निकल के सामने आया कि जब एलएम कर्व फ्लैटर होगा तो मॉनेटरी पॉलिसी कम इफेक्टिव होगी, वाइस वर्सा ही किया उसका, नया कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। इसी तरह से मैंने यहाँ पे पढ़ा था कि मॉनेटरी पॉलिसी मोर इफेक्टिव होगी जब IS curve flatter है, ठीक है, तो that means monetary policy less effective होगी जब IS कम स्टीपर होगा, है ना, उसका vice versa. So monetary policy less effective होगी जब IS कम स्टीपर होगा, वही चीज है। क्लियर। आगे देखिए, अब वो कहते हैं कि monetary policy is totally effective when LM curve is a vertical line. तो मैंने यहाँ पे पढ़ा था कि जब एलएम कर्व स्टीपर है तो मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव है। That means, तो व-, यहाँ पर ना वर्टिकल का क्या मतलब होता है, पूरी तरह से स्टीपर, पूरी तरह से स्टीपर, वर्टिकल का मतलब। तो अगर मॉनेटरी पॉलिसी एलएम के स्टीपर होने से इफेक्टिव है तो जब एलएम कर्व पूरी तरह से स्टीपर होगा तो मॉनेटरी पॉलिसी पूरी तरह से इफेक्टिव होगी, पूरी तरह से इफेक्टिव होगी, समझे बात। तो सेम आगे भी वही चीज है। अब देखिए, मैंने यहाँ पे पढ़ा था कि जब, अ, IS curve steeper होता है तो मॉनेटरी पॉलिसी बिल्कुल भी इफेक्टिव नहीं होती, या you can say, अ, जब IS curve flatter होता है तो मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव होती है। पढ़ा था ना हमने, उसका उल्टा अब करना है। जब IS curve flatter होता है तो मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव होती है। अब यहाँ पर हॉरिजॉन्टल का क्या मतलब है, हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है पूरी तरह से फ्लैटर, लिख लीजिए कॉपी पर, पूरी तरह से फ्लैटर, वर्टिकल का मतलब है वो पूरी तरह से स्टीपर कर्व है, हॉरिजॉन्टल का मतलब है पूरी तरह से फ्लैटर कर्व है। ठीक है, तो जब एलएम कर्व स्टीपर होने से <clears throat> मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव होगी तो एलएम कर्व पूरी तरह से स्टीपर होने से मॉनेटरी पॉलिसी पूरी तरह से इफेक्टिव होगी। सेम जब आईएस कर्व के फ्लैटर होने से मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव है तो आईएस कर्व के पूरी तरह से फ्लैटर होने से मॉनेटरी पॉलिसी पूरी तरह से इफेक्टिव है। बताइए याद हुआ कि नहीं? याद हुआ कि नहीं? सभी वो वाइस वर्सा हमने किए। तो अगर एलएम के वर्टिकल होने से मॉनेटरी पॉलिसी टोटली इफेक्टिव है तो दैट मींस एलएम के हॉरिजॉन्टल होने से मॉनेटरी पॉलिसी इनइफेक्टिव होगी। अगर आईएस के हॉरिजॉन्टल होने से मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव है तो दैट मींस आईएस के वर्टिकल होने से मॉनेटरी पॉलिसी इनइफेक्टिव होगी, वाइस वर्सा। बताइए, इज इट क्लियर ना? क्लियर है। चलो आगे फिस्कल पॉलिसी की वही बात है, फिस्कल पॉलिसी को वाइस वर्सा किया, कुछ नहीं किया। फिस्कल पॉलिसी को क्या किया, वाइस वर्सा। वही चीज देखिए, मैंने टेबल बनाया, टेबल देख लीजिए, सारा समझ में आ जाएगा एक बार। मैंने क्या कहा था, जब एलएम कर्व स्टीपर है, जब एलएम कर्व स्टीपर है तो मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव है, एंड जब एलएम कर्व फ्लैटर है तो मॉनेटरी पॉलिसी लेस इफेक्टिव है। जब एलएम कर्व वर्टिकल है तो मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव है। जब एलएम कर्व हॉरिजॉन्टल है तो मॉनेटरी पॉलिसी पूरी तरह से इनइफेक्टिव है। आईएस का उल्टा, जब एलएम स्टीपर होगा दैट मींस आईएस फ्लैटर है। अगर एलएम फ्लैटर है तो बात कर रहे हैं आईएस के स्टीपर की। अगर एलएम वर्टिकल है तो आईएस हॉरिजॉन्टल है, अगर एलएम हॉरिजॉन्टल है तो आईएस वर्टिकल है। ठीक है, अब मैं ये चीजें आपको डायग्राम्स के थ्रू भी समझा सकती हूँ, but I don't want to, मतलब बहुत ज्यादा इतने डिटेल में, अ, करने की। मैं आपको एक डायग्राम जो है वो समझा देती हूँ कि ये चीज क्यों और कैसे हुई है। देखिए एक एग्जाम्पल, बाकी आप डायग्राम्स के थ्रू खुद समझ लीजिए कि ये चीज क्यों है। ठीक है, मैंने यहाँ पे कहा कि जब एलएम कर्व स्टीपर है एंड आईएस कर्व फ्लैटर है तो मॉनेटरी पॉलिसी की इफेक्टिवनेस ज्यादा है। इस बात का क्या मतलब है, देखिए एल एम कर्व क्या है? स्टीपर है, दैट मीन्स ऐसा है। IS curve क्या है? फ्लैटर है, दैट मीन्स ऐसा है। ठीक है, तो इस केस में मैंने अगर मॉनेटरी पॉलिसी लगा दी, मॉनेटरी पॉलिसी कैसे लगाते हैं? एल एम कर्व को आगे करके, ये एल एम है ना मेरा, दिस इज एल एम, इसको आगे करके ये लगा दी मैंने मॉनेटरी पॉलिसी। तो मॉनेटरी पॉलिसी के लगने से क्या हुआ, मॉनेटरी पॉलिसी के लगने से क्या हुआ कि जो मेरा इनकम में इंक्रीज है वो ज्यादा आया है रेट ऑफ इंटरेस्ट में इंक्रीज होने से, ये कम है। इनकम में जो इंक्रीज है वो ज्यादा आया है रेट ऑफ इंटरेस्ट में इंक्रीज के, तो जब इंक्रीज इन इनकम ज्यादा है दैट मीन्स वो पॉलिसी इफेक्टिव है। ये लॉजिक है। अब यही लॉजिक आप सभी डायग्राम्स को खुद बनाकर डिफाइन कर सकते हैं, है ना। खु-, सभी डायग्राम्स को खुद बना के यही लॉजिक आप डिफाइन कर सकते हैं। तो फिस्कल पॉलिसी इससे बिल्कुल उल्टी है। अगर एल एम कर्व के स्टीपर एंड IS curve के फ्लैटर से मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव है तो दैट मींस फिस्कल पॉलिसी में उल्टा हो जाएगा। फिस्कल पॉलिसी तब इफेक्टिव होगी जब IS स्टीपर होगा, इससे उल्टा। फिस्कल पॉलिसी तब इफेक्टिव होगी जब एल एम फ्लैटर होगा, बिल्कुल इससे उल्टा। ठीक है, फिस्कल पॉलिसी तब इफेक्टिव होगी जब IS वर्टिकल होगा और एल एम हॉरिजॉन्टल होगा, मॉनेटरी नॉन इफेक्टिव थी। ठीक है, तो ये आप आई थिंक बिल्कुल इससे उल्टा है, तो ये आप इसको खुद ड्राइव कर लोगे वही सिचुएशंस को। ये देखिए लिखा हुआ है, उससे बिल्कुल उल्टा है, उस जो हमने पहला टेबल किया था ना उससे बिल्कुल उल्टा टेबल है। तो IS अगर स्टीपर है, एल एम फ्लैटर है तो ज्यादा इफेक्टिव है फिस्कल पॉलिसी, IS फ्लैटर है, एल एम स्टीपर है तो लेस इफेक्टिव है, IS वर्टिकल है, एल एम हॉरिजॉन्टल है तो हाईली इफेक्टिव है, IS हॉरिजॉन्टल है, एल एम वर्टिकल है तो इनफेक्टिव है। उस टेबल से बिल्कुल उल्टा। बताइए अभी कोई डाउट किसी को पूछना है तो, एनी डाउट टू एनीवन? क्लियर है सबको?
देखिए, याद आपको सिर्फ एक चीज रखनी है। रक्षा जी याद कैसे रखें, it is very good question. याद आपको एक चीज रखनी है, क्या याद रखना है आपको, कहाँ पे लिखूं, देखिए स्टार्ट करिए, स्टार्ट कीजिए स्टीपर एलएम कर्व से। ये स्टार्टिंग पॉइंट याद रख लीजिए, किससे स्टार्ट करना है, स्टीपर एलएम कर्व से, ठीक है। स्टार्ट करना है स्टीपर एलएम कर्व से। तो जब एलएम कर्व स्टीपर है, मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव है, बस इससे सारा कुछ ड्राइव हो जाना है। इतनी चीज याद रह गई, इससे सारा कुछ डराइव हो जाना है, रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है। इतनी चीज याद कर ली आपने, स्टीपर एलएम कर्व है तो मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव है, बस आगे सारा कुछ ड्राइव। देखिए अगर स्टीपर एलएम में मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव है तो दैट मीन्स, दैट मीन्स क्या हुआ कि स्टीपर आईएस में, स्टीपर आईएस में कम इफेक्टिव होगी, कम इफेक्टिव होगी, वाइस वर्सा, हर चीज का वाइस वर्सा बनना है, वाइस वर्सा बना दिया मैंने। आगे देखिए, अगर स्टीपर एलएम में ज्यादा इफेक्टिव है तो दैट मीन्स इसका उल्टा कर दीजिए, फ्लैटर एलएम, फ्लैटर एलएम में क्या होगी, बिल्कुल नहीं इफेक्टिव होगी, उल्टा कर दिया, ठीक है। अगर स्टीपर आईएस में बिल्कुल नहीं, नहीं इफेक्टिव, लेस इफेक्टिव है तो दैट मीन्स इसका उल्टा क्या आ जाएगा कि फ्लैटर आईएस में ज्यादा इफेक्टिव होगी। समझ आ गई बात? बस यही तो था, क्या था और बताइए। वर्टिकल को मैंने क्या नाम दिया था, पूरी तरह से स्टीपर। अगर स्टीपर में मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव है सो दैट मींस अगर वर्टिकल एलएम होगा तो मॉनेटरी पॉलिसी पूरी तरह से इफेक्टिव होगी, टोटली इफेक्टिव। इसी से ड्राइव कर लिया मैंने। अगर स्टीपर आईएस में मॉनेटरी पॉलिसी कम इफेक्टिव थी तो दैट मींस अगर आईएस का वर्टिकल होगा तो मॉनेटरी पॉलिसी पूरी तरह से इनइफेक्टिव होगी, टोटली इनइफेक्टिव। अगर फ्लैटर एलएम से मॉनेटरी पॉलिसी कम इफेक्टिव थी तो that means horizontal, horizontal LM से पूरी तरह से इनइफेक्टिव होगी। अगर फ्लैटर आईएस से मॉनेटरी पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव थी तो दैट मींस हॉरिजॉन्टल आईएस से पूरी तरह से इफेक्टिव होगी, टोटली इफेक्टिव।
बस ऐसे याद रखना है, क्लियर? ऐसे याद रखना है बस, हर चीज से सब चीजें ड्राइव हो जानी है। मैंने आपको इतना इजी ट्रिक बता दिया है कि स्टीपर एलएम का मतलब क्या होता है, पूरी तरह से वर्टिकल एलएम क्या का मतलब क्या होता है, पूरी क्या होगा, पूरी तरह से फ्लैट। मैंने याद तो नहीं किया ना इसको, मैंने सिर्फ यही चीज याद की थी स्टार्टिंग वाली, बाकी सब चीजें आपके सामने ड्राइव करके दिखाई हैं, कुछ भी याद नहीं किया था मैंने, सिर्फ यही चीज याद की बस। और फिस्कल पॉलिसी बिल्कुल उल्टा कर लेंगे, अगर स्टीपर एलएम में मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव है तो स्टीपर एलएम में फिस्कल पॉलिसी कम इफेक्टिव होगी। अगर स्टीपर आईएस में मॉनेटरी पॉलिसी कम इफेक्टिव है तो स्टीपर आईएस में फिस्कल पॉलिसी ज्यादा इफेक्टिव होगी, बिल्कुल उल्टा। ठीक है, तो everything is clear to all. चलो, सो इसी के साथ आज का सेशन जो है वो खत्म करते हैं। वीडियो रुक गई है क्या? आपको आवाज आ रही है मेरी? Can you hear me? रुक गई है ना वीडियो? चलो, सो इस सेशन को हम यहीं पे खत्म करते हैं। खत्म ही हो गया था वैसे, कुछ और बनेगी भी नहीं गया बताने वाला। सात बजे आ जाओ फ्री क्लास में, यूनिट वाइज एमसीक्यू स्पेशल आपकी डिमांड पर शुरू किए हैं। यूनिट वाइज एमसीक्यूज ठीक सात बजे Unacademy की फ्री क्लासेस में मिलते हैं। SIMAR10 कोड लगा दीजिएगा, पहली बार अनलॉक करना है। तो अगर सेशन अच्छा लगा तो प्लीज लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। Like and share is very important for you to encourage us इस तरह के और ज़्यादा सेशंस लाने के लिए। अ, तो thank you very much, take care, bye bye.